नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने परिवार प्रतिज्ञा क्लासेस के ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। एक क्लास टॉपिक खल्लास, इस सीरीज़ के अंदर आज हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो टॉपिक है राजस्थान के लोक गीत। बहुत ही मधुर टॉपिक है, बहुत ही सुरीला, बहुत ही संगीत भरा सा एक टॉपिक है जिसका नाम क्या है, राजस्थान के लोक गीत। तो इस क्लास के अंदर हम लोग जो है बढ़िया बुलेट की स्पीड से इस क्लास को हम लोग रिवीजन करने वाले हैं मात्र पाँच सात मिनट के अंदर। राजस्थान के लोक गीतों को शुरू करते हैं और सबसे पहले लिखा गया है कि लोक गीतों की परिभाषा क्या होती है। महात्मा गांधी कहते हैं कि लोकगीत जो है वो जनता की भाषा है। महात्मा गांधी के अनुसार लोकगीत क्या है, जनता की भाषा है, हमारी संस्कृति के पहरेदार हैं। जबकि रविंद्रनाथ टैगोर का क्या कहना है कि लोकगीत हमारे संस्कृति के सुखद संदेशवाहक हैं। लोकगीत वो हैं जो हमारी संस्कृति के सुखद संदेशों को आगे लेकर जाते हैं। तो ये दो आपको परिभाषाएं याद रखनी चाहिए। उसके बाद जो अगला टॉपिक है इसके अंदर हम लोग देख रहे हैं कि लोकगीत कितने प्रकार के होते हैं। सर लोकगीतों को तीन भागों में बांटा जा सकता है, जनसाधारण के लोकगीत, ठीक है, व्यावसायिक लोकगीत या क्षेत्रीय लोकगीत। अब हम लोग देखते हैं कि सर जनसाधारण के लोकगीत किस प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहला आया है जनसाधारण के लोकगीत। इनको हम लोगों ने पांच भागों में बांटा है। पहला वाला जो है वो है धार्मिक लोकगीत। धर्म के नाम पर या भगवान के नाम पर जो गीत गाए जाते हैं उनको हम लोग क्या नाम देते हैं, धार्मिक लोकगीत। कौन कौन से हैं, तेजा, चिरजा, हरजस, है ना, लांगुरिया, स्तुति, ये सारे के सारे क्या होते हैं, धार्मिक लोकगीत होते हैं। दूसरा है ऋतुओं से संबंधित, जो अलग अलग ऋतुओं पर गाए जाने वाले गीत होते हैं, जैसे कि आपके फागण है, सियाड़ो है, बादली है, मोरियो है, पपियो है, बारहमासा है, कजली है, चौमासा है, ये सब वाले गीत हैं, है ना। संस्कारों से भरे गीत में क्या होता है, तो सर सगाई है, बंदावा है, चाक बात है, ठीक है ना, राती जोगा है, हथलेवा है, हल्दी के गीत हैं, मायरे के गीत हैं, बना बनी के गीत हैं, वर निकासी के गीत हैं, बंदोली के गीत हैं, तोरण के गीत हैं, जुआ जुई के गीत हैं, अपने जिमणवार के गीत हैं, कांकन डोरा के गीत हैं, कंवर कलेवा के गीत हैं, ये सारे के सारे गीत हैं। और अगले जो गीत हैं वो क्या है, त्योहार से संबंधित। त्योहारों से संबंधित कौन कौन से गीत होते हैं, तो सर तीज है, त्योहार है, होली है, धमाल है, गणगौर है, रसिया है, ये सब क्या है, त्योहारों से संबंधित गीत होते हैं। फिर जो अगले हम लोग बच रहे हैं गीतों को हम लोग उनको डालते हैं विविध के अंदर। किसमें डालते हैं, विविध में। और विविध में कौन कौन से गीत आते हैं, ईडोनी, कांगसियो, गोरबंद, पणिहारी, कुर्जा, चिरमी, ओलियो, मुमल, कामण, सारे के सारे किसमें आ जाएंगे, विविध के अंदर आते हैं। अब हम लोग इन गीतों को थोड़ा तरीके से आगे देखेंगे। पहले ये जनसाधारण के गीत हुए, अब हमारे जो गीत हैं वो क्या है, व्यवसायिक लोकगीत। व्यवसायिक लोकगीत को क्या मतलब क्या होता है कि कुछ जातियां हैं हमारे राजस्थान की जिन्होंने गीत को अपना क्या बनाया, व्यवसाय बनाया। कैसी जातियां, जैसे ढोली, मिरासी, कालबेलिया, भाट, लंगा, मंगनिया, राव, जोगी, कामड़, भोपे, भवाई, भवाई, वैरागी, ठीक है, ये सारे वो जातियां होती हैं जिन्होंने गीतों को अपना क्या बनाया है, व्यवसाय बनाया है।
इन जातियों के द्वारा अधिकांश जो वीर रस के गीत गाए गए हैं, इन जातियों के द्वारा जो अधिकांश वीर रस के गीत गाए गए हैं वो कौन सी शैली में है? तो सिंधु या मारू राग के अंदर गाए गए हैं, सिंधु या मारू राग के अंदर गाए गए हैं। फिर हम लोग बात करते हैं क्षेत्रीय लोकगीतों की। तो क्षेत्र में देखिए राजस्थान को तीन क्षेत्रों में बांटा जाता है। एक आपका मरुस्थलीय क्षेत्र, दूसरा आपका पर्वतीय क्षेत्र और तीसरा मैदानी क्षेत्र। जो मरुस्थल वाले क्षेत्र में गाए जाएंगे गीत वो कौन कौन से होंगे? कुरजा, रतन राणो, मूमल, घुघरी, केवड़ा, पीपड़ी आदि। पर्वतों में जो गीत गाए जाते हैं उनमें ये आपको तीन गीत तो विशेष याद रखना है। पर्वतों पर जो गीत गाए जाते हैं उनमें ये तीन गीत आपको विशेष तौर पर याद रखने हैं। वो तीन गीत कौन कौन से हैं? तो सर एक का तो नाम है अपने लालर, बिछिया, पटेलिया। ये तीन विशेष तौर पर बहुत पूछे जाते हैं, लालर, बिछिया, पटेलिया, ये आपको याद रखने हैं, ठीक है। उसके अलावा है शिकार, हमसीडो, नावरी असवारी, थारा ऊंटरी असवारी, माछर, मोकली आदि के आदि, ठीक है। अच्छा, ये जो पर्वतीय गीत होते हैं उनके अंदर जनजातीय गीत क्या होते हैं? अधिक होते हैं। इनमें जो जनजातियों के लोकगीत होते हैं वो क्या होते हैं? अधिक होते हैं। जो मैदानी लोकगीत हैं हमारे, जो मैदानों के अंदर गाए जाते हैं, मैदानों में खेती ज़्यादा होती है तो खेती में जो है टाइम कम मिलता है, तो जो मैदानी वाले गीत होते हैं उसके अंदर जो हम लोग सुबह शाम आरती करते हैं तो वो वाले गीत हैं, तो भक्ति के हैं, श्रृंगार रस के गीत हैं, वो गीत अधिक हैं। फिर यहाँ पर एक पॉइंट लिखा है जिस पर सवाल पूछा गया है कि सर रस की दृष्टि से यदि देखें तो राजस्थान में जो गीत हैं वो सर्वाधिक कौन कौन से हैं? तो रस की दृष्टि से देखना, पहले गीत आते हैं श्रृंगार रस के, फिर गीत आते हैं भक्ति रस के, और जो सबसे लास्ट में गीत आते हैं वो कौन से आते हैं? वीर रस के। राजस्थान भले ही वीरों की भूमि रहा है, पर हम लोगों ने श्रृंगार के गीत भी गाए हैं, भक्ति के गीत भी गाए हैं, इसीलिए हमारे यहाँ पर सर्वाधिक गीत ही किसके हैं? श्रृंगार के हैं और भक्ति के हैं, और थर्ड नंबर पर किसके आते हैं? वीर रस के गीत आते हैं। अब कुछ गीतों को देखते हैं कौन कौन से मुख्य गीत। जैसे एक गीत है हमारा केसरिया बालम आओ नी पधारो मारे देश, ये राजस्थान का राज्य गीत है, मांड गायन शैली में गाया जाता है। एक गीत है मोरियो। मोरियो ऐसी कन्याओं के द्वारा गीत गाया जाता है जिनकी सगाई तो हो चुकी है पर शादी नहीं हुई है। जब मोर बोलता है ना पीयू पीयू, है ना, तो लुगाई छोरी कहती है, कन्या कहती है कि मोरिया पीयू पीयूरी वाणी मत बोल रे, मारा कालजा में लागे है कटार मोरिया, ठीक है। फिर है कुरजा। कुरजा एक पक्षी है जिसके माध्यम से पत्नी अपने पति को घर वापसी का संदेश भेजती है कि कुरजाएं मारा भंवर मिला दे रे, ठीक है। सुवटिया, भील जाति की महिलाएं अपने पति को घर वापसी का संदेश किसके माध्यम से देती हैं? तोते के माध्यम से देती हैं, तो उसको हम लोग कहते हैं सुवटिया। फिर गीत का क्या नाम क्या है? कागा। उड़ी उड़ी रे मारा काला रे कागला, जद मारा पीयूजी घर आजी। तो महिला कौवे को उड़ाती है और उसको बोलती है कि तुम उड़ेगा तो सगुन होगा कि मेरे पति क्या आ रहे हैं, घर आ रहे हैं। एक गीत है बिछुड़ो, मैं तो मरी होती आज मरी होती, खा गयो बैरी बिछुड़ो। किस क्षेत्र का गीत है? तो सर ये हाड़ौती क्षेत्र का गीत है। उसके अलावा एक गीत आया है जिसका नाम है हिचकी, आवे हिचकी जी माने बैरण आवे हिचकी। कौन से क्षेत्र का गीत है? मेवात क्षेत्र का गीत है।
अगला देखिए जो गीत है हमारा, उसका नाम क्या है? कामण, है ना। ब्याह के समय, विवाह के समय दूल्हा बनता है एकदम तैयार होकर तंज, और इतना सुंदर दूल्हे को भूत लग सकते हैं, भूतनियां लग सकती हैं, इसलिए दूल्हे को जादू टोने से बचाने के लिए जो गीत गाए जाते हैं उनको क्या कहते हैं? कामण कहते हैं। सीठने, मारवाड़ी में विवाह के समय गीत जो है, गीत हैं जो कि गालियों से भरे हुए हैं, है ना। जब महिलाएं यो यो हनी सिंह बन जाती हैं और गीत गाती हैं, काना खोड़ा जानी लाया काई खायो घटे को चाब सुपारी लाया सिंगोडारो खटको, तो वो कौन से गीत होते हैं? सीठने होते हैं। बंधावा क्या है? तो हम लोग घर में कोई जब कोई भी नया काम करते हैं, जैसे नई मोटरसाइकिल लाए, नई कार लाए या नया कुछ भी काम किया तो बंधाते हैं। तो शुभ कार्य के पूरे होने पर जो गीत गाया जाता है उसको क्या कहते हैं? बंधावा। एक बार आओ नी जवाई जी पावना, थाने सासू जी बुलावे घर आओ जवाई लाडकड़ा। पावना गीत कब गाएंगे? दामाद के ससुराल आने पर। ऐसा ही एक गीत है जिसका नाम है पीपली। मारवाड़ और शेखावाटी के क्षेत्र में तीज के अवसर पर गाया जाने वाला गीत कौन सा है? पीपली है। एक गीत है चिरमी। चिरमी तो बाबो सारी लाडली, चिरमीरा डाला चार वारी जाऊं चिरमी ने। तो चिरमी पौधे को देखकर ससुराल में रह रही महिला अपने पीहर वालों को क्या करती है? याद करती है। एक गीत है इसका नाम है गोरबंद, है ना। गाया ने चरावती ने गोरबंद गोथियो, कोई भैंसिया ने चरावती ने पोयो पोयो राज, है ना। तो गोरबंद क्या है? ऊंट, ऊंट के गले का आभूषण है और ये शेखावाटी क्षेत्र का क्या है? गीत है। और पणिहारी गीत किसका है? तो सर एक ऐसी महिला का है जो पतिव्रती महिला है, उसका ये गीत है, ठीक है। एक गीत है हमसीड़ो। हम सीडो का मतलब क्या होता है? हम मतलब हम दो, हम सीडो का मतलब क्या है? हम दो, आप और मैं, हम दो। तो भील जनजाति में महिला और पुरुषों दोनों के द्वारा गाए जाने वाला युगल गीत क्या है? हम सीडो है, है ना। कोयल या ओलियूं, लड़की की जब विदाई होती है शादी के बाद, विदाई के समय गाया जाने वाला गीत कौन सा है? कोयल या ओलियूं। एक गीत है जिसका नाम है झोरवा। हमेशा पूछा जाता है झोरवा किस क्षेत्र का गीत है? जैसलमेर का गीत है। और किस समय गाया जाता है? तो सर ये एक विरह गीत है, किसी से बिछड़ जाते हैं तो उसकी याद में गाया जाने वाला गीत है। ढोला मारू गीत, ढोला मारू गीत सिरोही के क्षेत्र में गाया जाता है ढाडी जाति के द्वारा। किस जाति के द्वारा? ढाडी जाति के द्वारा गाया जाता है ना। मरुधर थारा देश में निपजे तीन रतन, पहलो ढोलो बीजी मरवण तीजो कसुमल रंग, ठीक है। एक गीत है मूमल। मूमल जो गीत है वो जैसलमेर क्षेत्र का है और श्रृंगार प्रिय गीत है। श्रृंगार प्रिय गीत का आप लोग मतलब समझते हो कि मूमल के श्रृंगार की तारीफ की गई है। कोई होठ मूमल रा गुलाब रा पंख वर्गा, कोई नाक मूमल री सुवटेरी चोच, है ना, कोई बाल मूमल रा काला लंबा नाग जिया, ठीक है, तो ये उसकी तारीफ है। बेमाता गीत बच्चे के जन्म पर, होलार गीत बच्चे के जन्म पर, और छेड़े जो गीत होते हैं वो किसी शिशु की मृत्यु पर गाए जाते हैं। तो ये कुछ मुख्य गीत देखे हम लोगों ने। अब हम लोग पढ़ेंगे कौन कौन सी गायन शैलियां होती है, लोगों की जो गीतों की गायन शैलियां होती है ना, वो कौन कौन सी होती है। तो एक गायन शैली आपके यहाँ पर लिखी गई है, मंगनियार गायन शैली, जैसलमेर और बाड़मेर क्षेत्र के अंदर मंगनियार जाति द्वारा विकसित है, जिसका नाम क्या है? मंगनियार गायन शैली, जिसमें दो मुख्य वाद्य यंत्र होते हैं, एक का नाम है कमायचा, एक का नाम है खड़ताल। कमायचा के जादूगर कौन है? तो साकर खान मंगनियार कमायचा के जादूगर हैं। खड़ताल के जादूगर हैं सदीक खान मंगनियार, ये इनको कहते हैं खड़ताल का जादूगर। अच्छा, सदीक खान मंगनियार के नाम पर जयपुर के अंदर एक संस्थान बनाई गई है जिनका नाम ही क्या है? सदीक खान मंगनियार राजस्थान लोक कला अनुसंधान परिषद, और ये कहां पर है? जयपुर के अंदर है। ठीक है, फिर एक और गायन शैली है जिसका नाम क्या है? तो सर इसका नाम है लंगा गायन शैली, जो कि जैसलमेर और बाड़मेर क्षेत्र में लंगा जाति द्वारा विकसित की गई है। और इसके भी दो मुख्य वाद्य यंत्र हैं, एक का नाम है सारंगी और एक का नाम है कमायचा। और इसका जो मुख्य गीत है वो है निम्बोड़ा निम्बोड़ा निम्बोड़ा, काचा काचा छोटा छोटा निम्बोड़ा, ना भाई, याद रखना। फिर तीसरा कौन सा है? तालबंदी गायन शैली, ब्रज के क्षेत्र में, ब्रज मान तो अलवर भरतपुर वाला वो जो एरिया है, उस क्षेत्र के अंदर साधु संतों के द्वारा विकसित की गई गायन शैली है जिसमें तालियां बजाई जाती है, ऐसे तालबंदी, ठीक है ना। और क्षेत्र कौन सा? भरतपुर, करौली, सवाई माधोपुर वाला। और मुख्य वाद्य यंत्र क्या होता है? नगाड़ा होता है। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट गायन शैली है उसका नाम है मांड गायन शैली। प्राचीन समय में जैसलमेर का नाम था मांड। प्राचीन समय में जैसलमेर को क्या कहते थे? मांड कहा करते थे। और इस क्षेत्र में जो गायन शैली है उसका नाम है मांड गायन शैली। कुछ कलाकार हैं, मुख्य कलाकार हैं, जैसे एक का नाम है आला जिलाई बाई, जिनको कहते हैं राजस्थान की कोकिला, मरु कोकिला। कहाँ की है? बीकानेर की। इन्हें राजस्थान रत्न पुरस्कार मिला हुआ है। एक आपके कलाकार है गवरी बाई, बीकानेर की। एक आपके कलाकार है मांगी बाई, उदयपुर की। एक है बन्नो बेगम, कहाँ की? जयपुर की। एक है जमीला बानो, कहाँ की है? जोधपुर की है। एक आपके हैं गवरी बाई, और गवरी बाई कहाँ की है? पाली की। इन गवरी बाई को भी क्या मिला हुआ है? राजस्थान रत्न पुरस्कार मिला हुआ है। एक है बतुल बेगम, और बतुल बेगम को जो है वो आपके कहाँ की हैं? जयपुर की हैं, और इनको वर्ष 2022 में नारी शक्ति पुरस्कार दिया गया था। आपको ये याद रखना है कि सर 2024 में पद्मश्री जो पुरस्कार दिए गए हैं उनमें मांड गायन शैली से संबंधित दो भाई हैं जिनका नाम है मोहम्मद बंधु, अली मोहम्मद और गनी मोहम्मद। अली मोहम्मद और गनी मोहम्मद। मैं आपको इनके यहाँ पर नाम लिख कर देता हूं। एक का नाम क्या है बेटा? अली मोहम्मद। ब्लैक कलर नहीं दिख रहा, कलर चेंज किया जाए और कलर लिया जाए व्हाइट। अली मोहम्मद और गनी मोहम्मद, ये दो भाई हैं जिनको क्या मिला है? वर्ष 2024 में पद्मश्री पुरस्कार मिला है। किसके लिए मिला है? मांड गायन शैली के लिए मिला है। ठीक है भैया, चलो अगला हम लोग देखते हैं तो ये तो थी आपके गायन शैलियां। अब है हमारे कुछ संगीत के घराने जिनसे भी सवाल पूछे जाते हैं। जैसे आपको पूछे कि सर जयपुर घराना जो है इसको शुरू किसने किया है, तो शुरू करने वाले थे भूपत खान, जिनका अन्य नाम क्या मिलता है, मन रंग खान मिलता है। और इसके मुख्य कलाकार कौन है, मोहम्मद अली खान। इनको कहते हैं कोठी वाले खान। क्या कहते हैं, कोठी वाले खान। आपसे कोई पूछे कि जयपुर घराना किस शैली का है, तो ख्याल गायन शैली का है। कौन सी गायन शैली का है, ख्याल गायन शैली का है। फिर एक घराना है पटियाला घराना। पटियाला घराना जयपुर घराने की शाखा है और इसको शुरू करने वाले थे अली बख्श तथा फतेह अली। अली बख्श तथा फतेह अली, इनको कहते हैं आलिया फत्तू। क्या कहते हैं, आलिया और फत्तू। इन आलिया फत्तू को टोंक के नवाब ने एक उपाधि दी थी। टोंक के नवाब साहब थे, उन्होंने इनको उपाधि दी जनरल और कर्नल की, जनरल और कर्नल की। ठीक है, मुख्य कलाकार कौन है, गुलाम अली साहब हैं। एक घराना है जिसका नाम है अतरौली, उत्तर प्रदेश की एक जगह है अतरौली, वहां का घराना है, राजस्थान के जयपुर घराने की ही शाखा है। साहब खान उसके प्रवर्तक हैं और इनके जो मुख्य कलाकार हैं इनको कहा जाता है मानतोल खान, और मानतोल खान साहब को कहते हैं रुलाने वाले फकीर। कैसे फकीर, रुलाने वाले फकीर कहा जाता है। फिर अगला जो आपका घराना है उसका नाम क्या है, किराना घराना। क्या नाम है बेटा, किराना घराना। इनके जो संस्थापक हैं, प्रवर्तक हैं, उनका नाम है बंदे अली खान साहब। और इनके एक जो मुख्य कलाकार हैं, उन मुख्य कलाकार का नाम है आपके भीमसेन जोशी, जिनको कि वर्ष 2008 में मिला था भारत रत्न पुरस्कार। एक अन्य कलाकार है जिसका नाम है रोशन आरा बेगम, एक का नाम है उस्ताद रजब अली खान और एक का नाम है गंगूबाई हैगल। ये सबसे इंपॉर्टेंट घराना है मेवाती घराना। इस मेवाती घराने के प्रवर्तक कौन थे, शुरू करने वाले कौन थे, गग्गे नजीर खान। दो मुख्य कलाकार हैं मोती और ज्योति, मोतीराम और ज्योतिराम। एक मुख्य कलाकार हैं पंडित जसराज, क्या नाम है, पंडित जसराज। और एक वर्ष 2024 में एक कलाकार हैं जिनका नाम है यूसुफ मेवाती, इनको वर्ष 2024 में उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा अवार्ड मिला है। एग्जाम में छपने वाला पॉइंट तो यही है भैया, वर्ष 2024 में यूसुफ मेवाती को उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा अवार्ड दिया गया है। एक घराना है सेनिया घराना, जिसको शुरू करने वाले थे सूरत सेन, मुख्य कलाकार अमृत सेन। एक घराना अलादिया खान घराना, जिसके प्रवर्तक हैं अलादिया खान और मुख्य कलाकार कौन है, किशोरी आमोणकर। कौन है बेटा, किशोरी आमोणकर। और ये जो अंतिम है हमारा, इस अंतिम में देखिए एक घराने का नाम है रंगीला घराना। शुरू करने वाले कौन, रमजान अली, जिनको कहा जाता है मियां रंगीला। एक है डागर घराना, और डागर घराने को शुरू किसने किया, बहराम खान डागर ने। ये जो बहराम खान डागर हैं ये आपके जयपुर के शासक सवाई जय सिंह, सॉरी सवाई राम सिंह सेकंड के दरबारी थे। और एक घराना है बिनकार, जिनको शुरू करने वाले थे रजब अली बिनकार, और ये भी जयपुर के सवाई राम सिंह सेकंड के क्या थे, दरबारी थे। अब दो बात आपको विशेष तौर पर याद रखनी है। एक व्यक्ति है जिनका नाम है लक्ष्मण भट्ट तेलंग। व्यक्ति का नाम क्या है बेटा, लक्ष्मण भट्ट तेलंग।
ध्रुपद गायक हैं और इनको भी वर्ष 2024 में क्या मिला है? पद्मश्री मिला है। तो ये भी क्या लगा लेना, इंपॉर्टेंट। व्यक्ति का नाम क्या है? लक्ष्मण भट्ट तेलंग, और इनको भी ध्रुपद गायकी के लिए वर्ष 2024 में पद्मश्री दिया गया है। और इन्हीं की बेटी है जिनका नाम क्या है? डॉक्टर मधु भट्ट तेलंग। ये राजस्थान की पहली महिला ध्रुपद गायकी है, गायिका है। राजस्थान की पहली महिला ध्रुपद गायिका कौन है? मधु भट्ट तेलंग है। तो आज की इस फटाफट की क्लास में हम लोगों ने 15-16 मिनट के अंदर किए हैं राजस्थान के लोकगीत पूरे। फिर मिलेंगे नई क्लास में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।